चलिए आज शुरू करते हैं अपन नए टॉपिक से। लास्ट हम लोगों ने देखा था डीमैट अकाउंट क्या होता है और ट्रेडिंग अकाउंट क्या होता है, ठीक है। ये दो चीजें हम लोग देखे थे कि डीमैट अकाउंट एक ऐसा अकाउंट है जहां पर शेयर्स को रखा जाता है, और शेयर्स ही नहीं, आपके इक्विटी जैसे हम लोग शेयर्स या सिक्योरिटी बोलते हैं, बॉन्ड, डिबेंचर्स, आपके म्यूचुअल फंड्स, आपके कई सारे ऐसे जो फिक्स डिपॉजिट्स वगैरह, जितने भी जो मनी मार्केट के जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिन्हें स्टोर किया जाता है, जैसे डिजिटल गोल्ड की बात करूं, सॉवरिन गोल्ड बॉन्ड्स, सिल्वर आपका सॉवरिन सिल्वर बॉन्ड, या फिर रिट्स और इनविट्स, ठीक है, ये सारी चीजों को स्टोर करने के काम आता है आपका डीमैट, ठीक है, और इनविट्स, ये सारे डिजिटल इंस्ट्रूमेंट हैं और डिजिटल सिक्योरिटी है, ठीक है। बट इनको खरीदने बेचने के लिए जो प्लेटफॉर्म यूटिलाइज होता है वो है ट्रेडिंग अकाउंट, यानी ट्रेडिंग अकाउंट से परचेसिंग करते हैं और demat account के अंदर डाल देते हैं आप लोग। This is a simple process trading और demat account का। आज हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर क्या-क्या ऐसी फैसिलिटीज हैं जो ब्रोकर आपको देता है, क्यों मैं किसी बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट की तरफ ना जाते हुए एक ब्रोकर को ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने के लिए कहूं। तो आज आप आ, सारी जो फैसिलिटीज है जो एक ब्रोकर आपको प्रोवाइड कराता है, ठीक है, वो भी non banking broker, non banking broker, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे पास में जो पर्सनली मैं यूटिलाइज करता हूं वो अकाउंट, मेरे पास में बहुत सारे ब्रोकर्स के अकाउंट है और यूजुअली मैं Angel Broking का अकाउंट यूज़ करता हूं। आप लोग अपने हिसाब से कंपेयर कर लीजिए, आप लोगों को जो बेटर लगता है उस अकाउंट की तरफ जाइए। बेसिकली Angel Broking के कुछ फीचर्स मैं बता देता हूं जहां पर बहुत सारी चीज़ें कॉमन है। अगर आप लोगों को भी Angel Broking के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट खोलना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दी हुई लिंक के थ्रू आप लोग free of cost Angel Broking का अकाउंट खोल सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि भाई ये जो नॉन बैंकिंग ब्रोकर है, लेट्स सपोज एग्जांपल मैं ले लेता हूं, ठीक है, Angel Broking. अब Angel Broking आपको क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करा रहा है कि अगर मैं इसके पास जाऊं, सबसे पहला मुझे रियल टाइम मार्केट के रेट दे देता है ये, ठीक है, मुझे रियल टाइम मार्केट के रेट दे देता है। उसके बाद में भाई इसका यूआई बड़ा इजी होना चाहिए, ट्रेडिंग करते वक्त हमें यूआई बड़ा सिंपल चाहिए। अगर मैं ट्रेडिंग प्रोस्पेक्टिव से देखता हूं तो मुझे यूआई इतना सिंपल चाहिए कि मुझे मार्केट के अंदर ज़्यादा भटकना ना पड़े या एप्लीकेशन या वेबसाइट के थ्रू मुझे ज़्यादा ब्राउज करना ना पड़े, ठीक है, तो यूआई इसका बेस्ट है। उसके बाद में यहाँ पर आप लोग आते हैं तो ऑप्शन के लिए बहुत ही बढ़िया यहाँ पर सेटअप बन जाता है। आपके डेरिवेटिव्स में, फ्यूचर्स, फ्यूचर्स में भी अच्छा बढ़िया यहाँ पर मुझे व्यू मिल जाता है। चार्टिंग फैसिलिटी बहुत बढ़िया है, चूंकि चार्टिंग मेरी यूटिलाइज होती है ट्रेडिंग व्यू के थ्रू, तो जैसा ट्रेडिंग व्यू दिखता है यहाँ पर वैसा ही Angel Broking ने पूरा सॉफ्टवेयर अपना जो है वो वैसा ही बना दिया है। यानी आप ट्रेडिंग व्यू चला रहे हो या फिर Angel Broking यूज कर रहे हो, दोनों में आप लोगों को कोई डिफरेंस दिखेगा नहीं, ठीक है। हम लोग रियल भी लेके जाएंगे इसको कि कैसा दिखता है और क्या-क्या चीज़ें अपने को एड ऑन मिल रही है, ताकि हम लोग वो ब्रोकर चूज करें जो हमें लग रहा है कि हमारे हिसाब से बहुत बेटर है, ठीक है। अगर आप लोगों को लगता है कि मेरे हिसाब से zerodha बेटर है तो चूज zerodha. आपको लगता है कि groww, upstox या आईसीआईसीआई डायरेक्ट वगैरह जितने भी ब्रोकर्स हैं डिस्काउंटेड वेदर ट्रेडिशनल यूटिलाइज आपको करना है, तो आप अपनी कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से ब्रोकर चूज करें, जो ईजी लगे उस ब्रोकर को आप लोग पकड़ लीजिए, ठीक है। जैसे मुझे एंजल ईजी लगता है तो मैं उसको पकड़ लेता हूँ। हालांकि सारी चीज़ें आपको हर ब्रोकर में मिलेगी, ठीक है, किसी का ऐसा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर नहीं है, किसी में कुछ कम फीचर है, किसी में कुछ ज़्यादा फीचर है, बट ट्रेडिंग अकाउंट के फीचर्स ऑलमोस्ट सभी के सेम है, क्योंकि जितने भी ब्रोकर हैं इंडिया के अंदर वो ऑलमोस्ट ट्रेडिंग व्यू के बेस को लेते हुए आप लोगों को चार्टिंग फैसिलिटी देते हैं, तो ऑलमोस्ट रियल टाइम तो सभी को मिल जाएगा। यूआई, यूआई आप देख लीजिए, यूआई आप लोगों को चूज करना पड़ेगा। ऑप्शन और फ्यूचर के लिए जो ज़्यादातर ट्रेड करते हैं या डेरिवेटिव ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बहुत बढ़िया होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट करने वालों के लिए ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि they want to invest for the long term. वो केवल demat account ऐसा चाहते हैं जो उनका सेफ और सिक्योर हो। अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग के लिए आप लोग ट्रेडिशनल ब्रोकर को चूज करें, just like a banking broker जो होते हैं, जैसे आईसीआईसीआई डायरेक्ट, एचडीएफसी या फिर कोटक हो गया या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट हो गया। ये अकाउंट के अंदर आपका खुद का बैंक अकाउंट भी है और demat account भी है, और साथ ही साथ इन फ्यूचर लग रहा है आप लोगों को ट्रेडिंग इन्हीं के साथ करना चाहिए तो इनके साथ जा सकते हैं, क्योंकि इनके एएमसी चार्जेस थोड़े से ज़्यादा होते हैं और जो नॉन बैंकिंग ब्रोकर है उनके एएमसी चार्जेस जो होते हैं वो थोड़े से कम होते हैं। तो दैट्स वाई ट्रेडिंग करने वालों को ट्रांजैक्शन कॉस्ट हैवी नहीं बढ़ना चाहिए, उनको ब्रोकरेज कम चाहिए, उनको ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम चाहिए, क्योंकि उन्हें हर दिन कई ट्रेड्स लेना है, लाखों के ट्रेड्स खरीद के बेचना है उन्हें, तो उन्हें ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम चाहिए होती है। तो हम लोग अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से ब्रोकर चूज कर लेते हैं, ठीक है। सो these are some features जो ब्रोकर के यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। अब उसके बाद आती है बारी कि ऐसा क्या नॉन बैंकिंग ब्रोकर देते हैं जो बैंकिंग ब्रोकर नहीं दे पाते हैं, है ना। सिंपल सा फंडा है, मार्जिन। एक मार्जिन फैसिलिटी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं हमारा परचेसिंग पावर बढ़ा दिया जाता है। अब ये ब्रोकर क्या करते हैं, अब मैं अपने ट्रेडिंग अकाउंट में जैसे आ, मुझे ट्रेड करना है, I have to start trading, मेरा सबसे पहला जो कदम होगा वो होगा डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने से। मैंने अकाउंट ओपन कर लिया, सबसे पहला मेरा काम होगा मैं अपने ट्रेडिंग अकाउंट के यूआई को समझ लूं, दूसरा काम मेरा हो गया। देन थर्ड काम हो गया कि मुझे मेरे ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर मुझे या मेरे वॉलेट के अंदर मुझे पैसा ऐड करना है, ठीक है। मैंने मनी ऐड कर दिया यहाँ पर। लेट्स सपोज मैं मनी ऐड करता हूँ एक लाख रुपए, ठीक है। ये मेरा बेस बैलेंस है, मैंने यहाँ पे एक लाख रुपए अपने अकाउंट में ऐड कर दिया, ठीक है। और एक लाख रुपए पर अगर मैं Intraday ट्रेड कर रहा हूं, क्योंकि intraday is a style of trading जहां पर सेम डे पर खरीदारी करके सेम डे पर बिकवाली कर देना चाहिए, तो Intraday ट्रेड करने पर मेरा ब्रोकर मुझे फाइव टाइम्स का लीवरेज प्रोवाइड कराता है। लीवरेज यानी मेरे खाते में है एक लाख रुपए और मेरा ब्रोकर मुझे पांच लाख रुपए तक के ट्रेड लेने की फैसिलिटी दे देता है। This is called margin. यानी उसने मुझे केवल और केवल 20% यूटिलाइज करने को कह दिया कि आप 20% यूटिलाइज करो पूरे ओवरऑल ट्रेड का, हम आपको बाकी का 80% उधार दे देंगे। तो एक लाख रुपए के बदले पांच लाख रुपए के ट्रेड ले लूंगा मैं, ठीक है। ये Intraday फैसिलिटी प्रोवाइड करा रहे हैं। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि Intraday नहीं, मुझे ये फैसिलिटी लॉन्ग टर्म चाहिए, तो वो फैसिलिटी भी आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं कि सेम डे पर अगर मुझे सौदा नहीं काटना है तो ये लीवरेज फाइव टाइम्स का जो लीवरेज है ये मुझे मैक्सिमम 90 डेज तक, 90 डेज यानी 90 दिनों तक मुझे एक लाख रुपए के सौदे को पांच लाख रुपए तक का जो ट्रांजैक्शन है वो कैरी करने की परमिशन दे देता है मुझे मेरा ब्रोकर, ठीक है। इसे हम लोग बोलते हैं परचेसिंग पावर को बढ़ा देना, मात्र 20% दो और बाकी 80% जो होगा वो उधारी पे आ जाएगा। अब हर कोई आदमी फाइनेंशियल मार्केट के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट काम नहीं करता है। पहले बात तो आप ये ध्यान रख लीजिए, आपके एक लाख रुपए जो हैं वो उसने पांच लाख बना दिए। अब आपका जो बैलेंसिंग अमाउंट है, माइनस बैलेंस अमाउंट कितने का हो गया, आपका माइनस बैलेंस अमाउंट हो गया चार लाख का, ठीक है। यानी चार लाख रुपए आपके माइनस में चल रहे हैं, उधारी में चल रहे हैं। अब आप ये नहीं सोचिएगा कि भैया चार लाख का नुकसान ब्रोकर ले लेगा, नहीं, नुकसान आपके एक लाख में से ही होगा। यही मार्जिन फैसिलिटी है। अगर आपके एक लाख का 20% से कम सेम डे पर हो गया तो आपको वो जितना अमाउंट कम हो रहा है वो रेगुलर बेसिस पर मेंटेन करना है। यानी मेरा जहां बीस हजार रुपए मेरे ट्रेड में मुझे लॉस हो गया, मुझे उतना अमाउंट मेरे ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर वापस डालना पड़ेगा, नहीं तो मेरा ब्रोकर मेरे सौदों को किसी भी वक्त मुझसे बिना पूछे काट सकता है। This is a margin facility, ये एक ब्रोकर जो है वो प्रोवाइड कराता है। तो जब तक चार लाख रुपए मेरा माइनस लेजर बना रहेगा तब तक मेरे को ब्रोकर को एक ऑथेंटिकेशन देना होगा, मुझे अपनी पावर ऑफ अटर्नी अपने ब्रोकर को देना होगी कि अगर लॉस में ये सौदा आता है तो ब्रोकर काट सकता है, या फिर ब्रोकर मुझे बोल सकता है कि भैया आपको जितना लॉस है डे बेसिस पर उतना आप मेंटेन करो, हम आपका सौदा नब्बे दिनों तक काटेंगे नहीं। This is a margin facility provided by a broker. ये ट्रेडिशनल ब्रोकर भी देते हैं, डिस्काउंटेड ब्रोकर भी देते हैं, बट यूआई के कंपैरिजन में मैं एक डिस्काउंटेड ब्रोकर की बात कर रहा हूं जहां पर ये फैसिलिटी आप लोगों को मिल जाती है, ठीक है। अब ये जो ब्रोकर फैसिलिटी दे देता है वो ब्रोकर मेरे हिसाब से ठीक है, क्योंकि उधारी के पैसों पर बिजनेस करके कमाना और उधार वापस लौटाना, लौटा देना, ये सिंपल सा बेसिक लॉजिक होगा, ठीक है। तो 4 लाख रुपए मेरे को जो है लौटाना है, बट ब्रोकर मुझसे ऑटोमेटिकली वो ले लेगा। वो कब लेगा? मेरे प्रॉफिट होने के बाद में, जैसे ही मैं काटूंगा मेरे प्रॉफिट में से वो मेरा पूरा उधारी का पैसा वापस ले लेगा और 4 लाख रुपए पर मुझे सालाना 18% पर एनम का ब्याज लगाएगा, जो कि डेली बेसिस पर पड़ता है 0.049% डेली। ये मुझे रोज देना है, यानी जितने दिन तक मेरे 4 लाख रुपए उधारी पर रहेंगे मुझे उसका ब्याज देना है। Intraday पर कोई ब्याज नहीं है। Intraday पर दिस इज अ फैसिलिटी, इसे हम लोग लीवरेज बोलते हैं। 1 लाख रुपए के बदले 5 लाख रुपए का ट्रेड लो, 5 लाख रुपए को बाय सेल करो, प्रॉफिट जो बनता है वो 5 लाख रुपए पर बनेगा, टैक्स जो बनेगा 5 लाख पर बनेगा। ब्रोकरेज 20 रुपए बाय, 20 रुपए सेल, 40 रुपए से ज़्यादा ब्रोकर नहीं लेता है। और बाकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट आपकी government, GST, SEBI charges, NSE, BSE के charges, stamp duty, turnover charges, ये सारे चार्जेस आप लोगों को देना पड़ेंगे। ये एक ट्रेडिंग अकाउंट से रिलेटेड बातें हो रही है, क्योंकि लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने देखा था कि डीमेट और ट्रेडिंग में अंतर क्या है। आज हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट को थोड़ा सा और बेहतर तरीके से जान रहे हैं कि ट्रेडिंग अकाउंट में वो क्या फैसिलिटी है जिसके कारण ब्रोकर आपसे ब्रोकरेज लेता है, क्योंकि आपको वो कुछ ना कुछ फैसिलिटी दे रहा है। यहां पर ब्रोकर ने मुझे 1 लाख रुपए के बदले 5 लाख रुपए की अनुमति दे दी कि आप जाओ बिंदास 5 लाख रुपए का ट्रेड लो, 5 लाख रुपए के बदले आप उसको 5,10,000 में बेचो तो 10,000 रुपए का आपका नेट प्रॉफिट होगा। वो अपने 4 लाख रुपए काट के हमें 1,10,000 रुपए लौटा देगा। हमारे अकाउंट में बैलेंस कितना आ जाएगा? 1,10,000 रुपए, यानी 10,000 रुपए हमने पूरा कमा लिया। अगर ऐसा नहीं होता है तो भाई 5 लाख रुपए का अगर सौदा है वो 4,90,000 रुपए में बिका तो वो 10,000 रुपए हमारे काट लेगा। कहां से काटेगा? 1 लाख रुपए में से। तो हमारा ट्रेडिंग बैलेंस कितना हो जाएगा? 90,000 हो जाएगा। तो ऐसे ही मार्केट चलता रहता है और 1 लाख रुपए से ज्यादा का लॉस और जो है आपको नहीं हो सकता, क्योंकि आपका ट्रेडिंग बैलेंस 1 लाख रुपए ही है। इस 1 लाख रुपए का 80-20 रेशो, ठीक है, जहां 20% कम हुआ यहां पर मार्जिन आप लोगों का कम होने लगता है, क्योंकि इस 1 लाख रुपए से आप 5 लाख रुपए तक का सौदा ले रहे हो, ठीक है, इस 1 लाख रुपए से 5 लाख रुपए तक का सौदा ले रहे हो। 5 लाख बढ़ेगा तब तो ठीक है, लेकिन 5 लाख माइनस 20% घटा तो आप लोगों को आपके इस ट्रेडिंग बैलेंस को जो है वो मेंटेन करना है। ये ब्रोकर का एक कंडीशन है। अगर आप लोग 90 दिन तक होल्ड करना चाहते हैं सौदे को तो कोई इशू नहीं है, मेंटेन करो। रोज 4 लाख रुपए जो उधारी आया है उस उधारी पर आपको 0.049% ब्याज देना है, अदरवाइज आपका ब्रोकर आपकी पोजीशंस को काट सकता है और आपकी उधारी लिए हुए शेयर्स को हमें करना पड़ेगा प्लेज। प्लेजिंग का मतलब होता है पावर ऑफ अटर्नी दे देना, यानी आपके गिरवी रखे हुए शेयर्स, क्योंकि 1 लाख को 5 लाख में कन्वर्ट किया और 5 लाख रुपए के शेयर्स को आपने गिरवी रख दिया। किसको गिरवी रख दिया? ब्रोकर को। अब ब्रोकर को गिरवी रखा है तो ब्रोकर क्या करेगा? ब्रोकर लॉस में आने की कंडीशन पर आपके शेयर्स को ऑटोमेटिकली बेच देगा और अपना पैसा वसूल कर लेगा। अगर आप इस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं करते हैं तो ब्रोकर ऑटोमेटिकली 7 दिनों के भीतर आपके शेयर्स को बेच देगा। This is a facility provided by a broker, जिसे हम लोग बोलते हैं MTF, margin trading funding facility, जो ज़्यादातर ब्रोकर्स प्रोवाइड कराते हैं। कुछ ऐसे जो बिल्कुल ही डिस्काउंटेड ब्रोकर है वो ये फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कराते हैं। तो आप लोगों को समझना चाहिए ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर जो फैसिलिटीज और जो फीचर्स हैं वो क्या-क्या हैं। ठीक है, पहला नंबर फीचर हम लोगों ने देख लिया कि भाई आपको ब्रोकर उधारी दे देता है, Intraday पर 5 गुना की दे देगा, सेम डे काटो सौदे को, प्रॉफिट लो लॉस लो, बाहर हो जाओ। ठीक है, ये नहीं तो दूसरी फैसिलिटी दे दी कि आप उधारी के पैसे को 90 दिन तक आप कैरी कर सकते हो। 90 दिन के भीतर कभी भी मुझे उधारी का पैसा दे देना, या तो 90 दिन के भीतर कभी भी आपको सौदा लगता है तो काट दीजिए, प्रॉफिट में या लॉस में। बट लॉस मिनिमम जो आपको लेना चाहिए वो होगा आपका 20%, क्योंकि इसके नीचे लॉस गया तो आपके सौदे कटने का डर बना रह जाता है। अदरवाइज आप लोगों को मेंटेन करना पड़ेगा। This is a basic facility broker की। आगे के वीडियोस में हम लोग ऐसी ही फैसिलिटीज को जानेंगे और बेहतर से बेहतर ट्रेडिंग अकाउंट को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि learning is the best key to earning. तो टिल then videos को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद।